नमस्कार दोस्तों, सीडीपी का हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे थे और 20 12 21 का हम लोग दो पार्ट कंप्लीट कर चुके थे जिसमें 20 क्वेश्चन सॉल्व करे थे और इस वीडियो में हम लोग 21 से लेकर 30 क्वेश्चंस को देखेंगे। ठीक है, तो एक्सप्लेनेशन साथ में है तो आप लोगों को ज़्यादा मतलब कि हेल्प मिलेगी आगे सॉल्व करने में। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 21 में दिया गया है, स्कूल में सफलता के पैमाने को विशिष्ट अकादमी अकादमी अकादमिक उपलब्धि तक सीमित ना रखकर व्यापक होना चाहिए, ऐसा किस प्रकार किया जा सकता है? ठीक है, किस प्रकार किया जा सकता है बताना है आपको। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, संवेगी क्षमताओं का विकास करके, जो शिक्षा का एक अहम अंग है। ठीक है, तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। स्कूल में सफलता के पैमाने को विशिष्ट अकादमिक उपलब्धि तक सीमित न रखकर व्यापक होना चाहिए, ऐसा सामाजिक संवेगिक क्षमताओं का विकास करके जो शिक्षा का एक अहम अंग है के द्वारा किया जा सकता है। स्कूल में विद्यार्थियों की विविधता को ध्यान में रखते हुए कैसी शैक्षिक व्यवस्था का आयोजन करना चाहिए। विद्यार्थियों की आवश्यकता, योग्यता, क्षमता एवं रुचि के अनुसार सीखने का वातावरण उपलब्ध करवाना चाहिए। इससे स्कूल में सफलता का स्तर व्यापक बन सकेगा और विद्यार्थियों की प्रगति निरंतर होती रहेगी। ठीक है, तो कुल मिला के यह है कि पढ़ाई तो चलती रहती है सारे, मगर जो अदर एक्टिविटीज होती है जिनका जिससे जो दिमाग होता है, माइंड होता है, उसका आ, क्या होता है, विकास होता है। ठीक है, बच्चे जब पार्टिसिपेट करेंगे तो उनका हर तरीके का विकास होगा। ठीक, फिर इसके बाद दिया गया है क्वेश्चन नंबर 22 और इस पे दिया गया निम्न में से किस से एक विद्यार्थी की संरचनात्मक समझ एवं स्पष्टता की पुष्टि होती है। ठीक है, और इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। और इस पे दिया गया है सीखी गई संरचनाओं को निजी जीवन में आने वाली स्थितियों में लागू करना। ठीक है, तो इसका एक्सप्लेनेशन है, सीखी गई रचनाओं को जी निजी जीवन में आने वाली स्थितियों को स्थितियों में लागू करने में एक विद्यार्थी की संरचनात्मक समझ एवं स्पष्टता की पुष्टि होती है। इससे विद्यार्थी को समायोजन एवं अनुकूलन में सहायता प्राप्त होती है। संरचनात्मक समझ द्वारा बालक मानसिक तर्क पर तर्क आधारित संरचनाएं बनाकर डेटा को वर्गीकृत करने और व्यवस्थित करने की क्षमता में महारत हासिल करते हैं। इस प्रकार में ज्ञान निर्माण और अधिग्रहण दोनों की आवश्यकता होती है, क्योंकि विद्यार्थी पहले उन प्रमुख विशेषताओं की पहचान करते हैं जो कुछ विषयों को एक ही श्रेणी या अवधारणा में लाती हैं। संकल्प संकल्पनात्मक समझ के लिए विभिन्न प्रक्रियाओं या प्रक्रियाओं के पीछे अवधारणाओं या संरचनाओं की समझ पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बच्चों को प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनाने के लिए जरूरी है कि उन्हें निम्न में किस प्रकार के मौके मुहैया करवाए जाएं। ठीक है, तो किस प्रकार के मौके मुहैया करवाए जाएंगे, तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, स्वतंत्र सोच द्वारा संप्रत्यय की खोज करके। ठीक है, तो इस पे क्या दिया गया है, बच्चों को प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनाने के लिए जरूरी है कि उन्हें स्वतंत्र सोच द्वारा संप्रत्यय की खोज करने के लिए मुहैया मौके मुहैया करवाए जाएं। साथ ही पाठ्येतर प्रयोग करने को भी कहना और मल्टीमीडिया के प्रयोग हेतु करना चाहिए। जब बच्चा किसी समस्या का समाधान स्वयं अन्वेषण से एवं खोज के द्वारा प्राप्त करता है तो उसमें उनके लिए संप्रत्यात्मक समझ का विकास होता है, जो दीर्घकालीन अधिगम में सहायता होता है। ठीक है, स्वतंत्र सोच बच्चों के मौलिकता और एवं सृजनात्मक को प्रेरित करता है। ठीक, अब इस चीज को अगर आप लोग देखें, जब आप लोग खुद कोई चीज करेंगे तो वो क्या रहती है, काफी टाइम तक आपके दिमाग में बनी रहेगी। ठीक है, जैसे सपोज करिए कि कोई भी चीज, जैसे कि आपने सर्च करा कोई वर्ड, ठीक है, कोई वर्ड सर्च करेंगे तो वो आपके दिमाग में हमेशा बना रहेगा कि हाँ मैंने ये वर्ड सर्च करा था। ठीक है, तो वही इस पे दिया गया कि जब बच्चे खुद कोई चीज करेंगे तो वो काफी टाइम तक की बनी रहेगी उनके दिमाग में। फिर इसके बाद दिया गया है, अधिगम की प्रक्रिया के दौरान बच्चे को त्रुटियों कर, करते हैं। ठीक है, तो इस पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन, उन्हें सृजनात्मक प्रक्रिया का सहज एवं स्वीकृत हिस्सा समझना चाहिए। ठीक है, कोई गलती करेंगे तो जरूरी होता है बच्चे गलती करें, ठीक है, क्योंकि उन्हीं से उनको सीख और आगे और कुछ नया सीखने को मिलता है। इस पे दिया गया है, अधिगम की प्रक्रिया के दौरान बच्चे जो त्रुटियां करते हैं उन्हें सृजनात्मक प्रक्रिया का सहज एवं स्वीकृत हिस्सा समझना चाहिए। ठीक है, तो ये वाला पॉइंट है सृजनात्मक प्रक्रिया का है ये। त्रुटियों का प्रयोग शिक्षक द्वारा सीखने की प्रक्रिया में रचनात्मक रूप में किया जा सकता है। त्रुटियां बच्चों में आसपास देखे जाने वाले प्रक्रियाओं के बारे में उनके सहज ज्ञान का प्रतिनिधित्व करती है। त्रुटियां एवं कुछ संप्रत्यों के बारे में बच्चों की समझ के प्रारंभिक चरण की विशेषताएं हैं। त्रुटियों जो बच्चे को उनके सीखे गए ज्ञान का ज्ञान का या अनुभव का ए, ही एक हिस्सा होती हैं, इसीलिए शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में भ्रांतियां भ्रांतियों की चर्चा करना सार्थक है। ठीक है, तो जो मिस्टेक होती है, गलती होती है, वो जरूरी होता है। जैसे कोई चीज़ कर रहा है तो गलती होगा तभी तो आगे हम लोग कुछ सीखेंगे। ठीक है, फिर इसके बाद दिया गया है बच्चों के संवेगों की अधिगम में क्या भूमिका है।
तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन। तो इस पे दिया गया संवेग सीखने की प्रक्रिया को अर्थपूर्ण बनाते हैं तथा उन्हें सीखने की प्रक्रिया में एकीकृत रूप में सम्मिलित करना चाहिए। ठीक है, और इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो देखेंगे। बच्चों के संवेगों की अधिगम में यह भूमिका है कि संवेग सीखने की प्रक्रिया को अर्थपूर्ण बनाते हैं तथा उन्हें सीखने की प्रक्रिया में एकीकृत रूप में सम्मिलित करना चाहिए। संवेगों द्वारा बच्चों में आदतों का निर्माण होता है, जैसे संवेग से मुख की उत्पत्ति होती है तो उससे बालक को खुशी मिलती है और बालक इस खुशी को हमेशा प्राप्त करने की कोशिश करता है। सीखने की प्रक्रिया में संवेगों का विशेष योगदान रहता है, परंतु इस प्रक्रिया में संवेगों का संतुलन भी जरूरी है। स्वस्थ और नियंत्रित संवेग सीखने की प्रक्रिया को सफल बनाते हैं और यह सब अध्यापक के व्यवहार पर नियंत्रित होता है। ठीक है, कुल मिला के बच्चे, अगर बच्चों की क्लास का अध्यापक या अदर अध्यापक आपको आपके प्रति व्यवहार अच्छा है तो आप लोग अच्छे से और कुछ सीख सकते हैं। सपोज, सपोज मैं क्या मैथ्स वाले टीचर ही ज़्यादातर बोले जाते बहुत खड़ूस होते हैं। ठीक है, तो अगर मैथ्स वाले टीचर अच्छे हैं आपके या आपके आ, क्लास के टीचर या आसपास वाले, तो क्या होगा कि आपको पूछने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर पूछने में दिक्कत नहीं होगी तो आप कोई भी क्वेश्चन उनसे पूछ सकते हैं रिलेटेड टू स्टडी। ठीक है, तो वो आपको बताएंगे अच्छे से और संकोच नहीं होगा, प्लस आप मतलब कि अच्छे से कुछ ना कुछ नया सीखते रहेंगे। ठीक है, फिर इसके बाद क्वेश्चन दिया गया है, बच्चों को आंतरिक रूप से अभिप्रेरित अधिगमकर्ता बनाने बनने के लिए किस प्रकार तर, किस तरह प्रोत्साहित किया जा सकता है। ठीक है, कैसा अभिप्रेरित अधिगमकर्ता के बारे में बताया गया है इस पे, तो इसका आंसर हो जाएगा अधिगम से प्रक्रिया के दौरान की गई त्रुटियों से सीखकर बिना किसी नकारात्मक ढंग ढंग से डर बिना। ठीक है, तो ये मैथ्स के टीचर के उदाहरण आप लोग ले सकते हैं इस पे। तो इस पे बोला गया है बच्चों को आंतरिक रूप से अभिप्रेरित अधिगमकर्ता बनाने के लिए अधिगम प्रक्रिया के दौरान की गई त्रुटियों से सीखकर बिना किसी नकारात्मक ढंग से डर बिना प्रोत्साहित किया जा सकता है। आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चे बिना किसी सहायता से स्वयं अध्ययन में संलग्न रहते हैं। ऐसे बच्चों में जिज्ञासा, रुचि या उपलब्धि की भावना आदि स्वाभाविक आंतरिक होती है। अध्यापक द्वारा छात्रों से प्रश्न पूछना भी उन्हें अभिप्रेरित करता है और इससे उनकी जिज्ञासा शांत होती है। अतः एक अध्यापक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उसके विद्यार्थी आंतरिक रूप से प्रेरित बने रहें। ठीक है, फिर इसके बाद दिया गया है क्वेश्चन 27, निपुणता अनमुखी विद्यार्थियों में कौन से गुण होते हैं? कौन सा? निपुणता और अनमुखी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, सफलता का न्यून भय, क्षमता का वर्धित दृष्टिकोण। ठीक है, और एक्सप्लेनेशन में दिया गया है निपुणता उन्मुख विद्यार्थी मेजर ओरिएंटेड लर्नर में असफलता का न्यून भय और एवं क्षमता का वादिक दृष्टिकोण के गुण होते हैं। इसमें पाठ्यक्रम सामग्री सीखने के लिए उनकी रुचि एवं आंतरिक रूप से प्रेरित होने की अधिक संभावना होती है। विद्यार्थी को अधिक निपुणता से प्रेरित होते हैं, वे अधिगम को वृद्धिशील के रूप में देखते हैं। उनका मानना है कि अभ्यास के साथ पूर्व क्षमताओं में सुधार किया जा सकता है। वे सीखने की इन रणनीतियों का उपयोग करते हैं जो समझ को बढ़ावा देते हैं, सीखने के अवसरों को अधिगम करते हैं और चुनौतियों की तलाश करते हैं तथा उनमें इनमें असफलताओं का डर कम होता है। ठीक है, फिर इसके बाद क्वेश्चन दिया गया, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया प्रभावशाली समस्या समाधान में बाधक है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन से प्रतिक्रिया अनियमितता। इस पे दिया गया है रिस्पॉन्स सेट की प्रक्रिया प्रभावशाली समस्या समाधान में बाधक है क्योंकि इससे बालक में सोचने की विभिन्नता प्रभावित होती है। प्रभावशाली समस्या समाधान के लिए सही समस्या को की पहचान से सही स्कीमा को क्रियाशील करना एवं से अन्वेषणात्मक रणनीतियों का या समस्या समाधान की समस्या रणनीतियों के प्रयोग करने पर बल देनी चाहिए। समस्या समाधान एक ऐसी तकनीक है जिसके द्वारा विद्यार्थी स्वतंत्र रूप से अथवा अध्यापक के निर्देशन से किसी समस्या का समाधान कर सकता है। जी, ये कर सकता कर सकते हैं। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 दिया गया है, इस पे है कक्षा में विद्यार्थियों में पारस्परिक प्रतिस्पर्धा के लिए प्रेरित करने के कई परिणाम हो सकते हैं। आपके अनुसार निम्न में से कौन से प्रभाव बच्चों के विकास में <clears throat> हानिकारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन इसका सही है। तो सी में दिया गया है 1 2 3 और 4, मतलब कि चारों ऑप्शन इसके सही हैं। तो इस पे दिया गया है कक्षा में विद्यार्थियों में पारस्परिक स्पर्धा के लिए प्रेरित करने के कई परिणाम से हो सकते हैं जो, जो कि इस पे दिए गए हैं। पहले में दिया गया है इससे कक्षा में विजेता एवं से हारे हुए विद्यार्थियों में विभेदीकरण से होते हैं। इससे विद्यार्थियों का पर दबाव पड़ता है, वह चिंतन का स्तर बढ़ जाता है और जो उनके संज्ञानात्मक विकास को बाधित करता है। ठीक है, फिर इसके बाद है इससे कक्षा में तारक विद्यार्थियों को चिन्हित करने के लिए बढ़ावा मिलता है, उनकी उपलब्धियों पर स्कूल गर्व कर सकता है। लास्ट पॉइंट दिया गया है इससे विद्यार्थियों को प्रतिस्पर्धा बाधिक बाजार से केंद्रित अर्थव्यवस्था में ढलने के लिए तैयार किए जाते हैं। ठीक है, तो कुल मिला के इस पे पॉजिटिव अप्रोच अपनाइएगा। जब भी कोई क्वेश्चन आ, सी डी पी को के क्वेश्चन में ज़्यादातर पॉजिटिव अप्रोच रहेगा, बच्चों के प्रति रहेगा, तो ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व मतलब कि अच्छा सही होने के चांसेस रहते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद दिया गया है अर्थपूर्ण सीखने की प्रक्रिया किससे सुसाध्य होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन इसका सही है। तो इस पे दिया गया है अर्थपूर्ण सीखने की प्रक्रिया प्रोसेस एज मीनिंगफुल लर्निंग विद्यार्थी के निजी दर्शन शास्त्र एवं दृष्टिकोण से सुसाध्य है। किससे है? निजी दर्शन शास्त्र एवं से दृष्टिकोण से। अर्थपूर्ण अधिगम से हेतु अध्यापक को विद्यार्थियों की सहायता करनी चाहिए, जिससे वे अपने मनोभावों और अभिप्रेरणाओं अभिप्रेरणों को सुव्यवस्थित कर सकें। विद्यार्थियों में संवाद और परिचर्चा को प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे वे बहु परिप्रेक्ष्य करने में सशक्त हो, हो सके। शिक्षक को कक्षा में एक अनुकूल वातावरण से बनाए रखना चाहिए और उन्हें अपने अनुभवों के माध्यम से अनुभव प्रदान करना है, कर, कर, प्रदान करता है। और संवाद एवं परिचय द्वारा विद्यार्थियों की संरचनात्मक और विचार प्रक्रिया सक्रिय हो जाती है और वे अधिक विचारशील हो जाते हैं। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा ये वाला वीडियो। और हाँ, तो देखिए बच्चों से ही पूरा है, सीडीपी पूरा वही है। तो आप लोग जो भी आप लोगों ने नोट्स बनाए हैं उनको पहले प्रैक्टिस कर लीजिएगा, फिर इसके बाद ये जितने भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ उनको देख लीजिएगा। कोई ना कोई क्वेश्चन आपको रिपीट मिलेगा, अगर रिपीट नहीं मिलेगा तो फिर जो एक्सप्लेनेशन है उससे भी क्वेश्चन आपको रिपीट होने के चांसेस हैं। ठीक है।